उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरी आवाज़ अभी आएगी, राइट? आवाज़ आ रही है मेरी? धन्यवाद, धन्यवाद। ओके, सो थैंक यू सभी को यहाँ आने के लिए। अब मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं थी तो पहले सोच रहा था कि नहीं जाता हूँ, फिर लगा कि आप लोग वेट कर रहे हो, चलता हूँ, थोड़ा सा ही पढ़ा दूंगा, पर हाँ कुछ तो पढ़ा दूंगा, ठीक है। सो थोड़ा सा एनर्जी में मेरी कमी लग सकती है आप, तो थोड़ा कोऑपरेशन की ज़रूरत है, ओके। और शाम को एट पी एम पे एक इंटरव्यू प्रीमियर होगा, कौश, अ, ये आपका अंकित के साथ, ये ईयर थर्टी टू है S S C C G L two thousand seventeen में। अ, बिहार के एक छोटे से गांव से बिलोंग करते हैं, हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं और ऑल India रैंक थर्टी टू है, वो भी फर्स्ट अटेम्प्ट में। फर्स्ट अटेम्प्ट में ऑल India रैंक थर्टी टू है, दैट्स अ गुड थिंग। इनको अपनी पहली चॉइस एम ई ए मिली है और मेरा इनसे इंटरेक्शन बहुत अच्छा रहा और आई जस्ट वांट कि all of you see this interview and, uh, just take some inspiration, okay. So even toppers watch toppers interview. अभी वो टॉपर हो गए हैं। मैंने पूछा था इनसे कि क्या आप टॉपर के इंटरव्यू देखते थे, तो उन्होंने बोला yes. So they get some motivation from the toppers and that's how you know you, you, uh, keep on going. So मेरी कोशिश ये है कि आपको लगातार मोटिवेशन मिलता रहे। मेरी तरफ से डायरेक्ट टॉपर्स को भी मैं इनवाइट कर रहा हूँ कि प्लेटफॉर्म पे आके आप इंटरव्यू दो एंड सही सही चीज़ें बताओ, कोई फैब्रिकेटेड इंटरव्यू नहीं होता ये, और वो आप देखोगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगा। जैसे कौशिक का इंटरव्यू हुआ था, we let them speak what they want, right? It is not the platform where we say okay ये मत बोलना, वो मत बोलना, ऐसा नहीं बोलना है, वैसा नहीं बोलना है, उस, उस टीचर का नाम मत लेना, ऐसा नहीं है। अगर उन्होंने किसी और टीचर से फ़ायदा उठाया है तो वो वेलकम है, वो नाम लेते हैं दूसरे टीचर का, मैं उनको इनकरेज करता हूँ कि आप नाम लो, सही चीज़ बताओ बच्चों को, है ना। The right thing should go to the student, है ना। क्लियर और नॉट? सो अभी आपको एक छोटी सी स्टोरी बताता हूँ। कल ही हमारे पास एक मेल आया, क्योंकि इंटरव्यू हो रहे हैं अब तो हम लोग डाल रहे हैं, तो एक इंटरव्यू आया, मैं रैंक का नाम नहीं लूँगा क्योंकि मैं आइडेंटिटी को डिस्क्लोज नहीं करना चाहता हूँ किसी की। तो हमारे पास मेल आया कि टू डिजिट रैंक है उनकी भी, उन्होंने बोला कि अगर मैं आपको अपना इंटरव्यू दूं और मैं बोलूं कि मैं आपसे पढ़ा हूं तो आप कितने पैसे दोगे, <laughs> राइट। सो हमने उनको बहुत ही पोलाइट जवाब दिया कि हम आपका स्वागत करेंगे कि आप आके इंटरव्यू दो और अपनी पूरी सच्चाई बताओ, लेकिन ना तो हमें आपका क्रेडिट चाहिए और ना हम चाहते हैं कि आप ऐसा कोई काम करें जिससे बच्चे मिसगाइड हों। आपने मुझसे पढ़ा नहीं और आप आके मुझे क्रेडिट दोगे क्योंकि आपको कुछ पैसे चाहिए, ये किस चीज़ की निशानी है कि आप आगे जाके क्या करने वाले हो गवर्नमेंट जॉब में, right. But still I will tell you, ये बहुत कुछ percentage ऑफ पीपल हैं जो ऐसा सोचते हैं कि अपनी रैंक को बेच के पैसे कमा लो।
मैं जिन लोगों से जिनके मैंने इंटरव्यू लिया है ना, दे आर वंडरफुल पीपल। टॉपर्स खुद नहीं चाहते हैं, हर कोई नहीं चाहता है कि उसके नाम का गलत इस्तेमाल हो। मेरी अंकित से बात हुई, मैंने उनको बताया कि ये इंटरव्यू फैब्रिकेटेड नहीं होगा, आप वही बोलोगे जो आप चाहते हो। He agreed and he came here and his experience was so good. उसने बोला कि मैं सबको बोलूँगा जाके कि सर को इंटरव्यू दो, <laughs> right? Okay, even, uh, very soon you will get another interview. I am not disclosing who is coming, let's keep it surprise. So there are so many great toppers, right? Kaushik, एक मैसेज मैंने किया, आई टोल्ड हिम कि देयर इज नथिंग कि मैं कुछ बोलूँगा कि आपको बोलना है। He came here. So all toppers are wonderful. The only thing is that कि उनको सही प्लेटफॉर्म नहीं मिल रहा है, क्योंकि उनको पता है वो जहाँ जाएंगे वो कहेंगे मेरी बड़ाई करो। apttrix ऐसा नहीं है, न ही ये प्लेटफॉर्म ऐसा है। यहाँ जो भी आता है हम उसको बोलते हैं जो मर्जी आए बोलो, राइट? अब दूसरे टीचर का नाम लो, हाँ नाम लो, हमें कोई दिक्कत नहीं है। जो आपने किया है बस वही बताओ, कोई चीज़ झूठ नहीं बोलनी है कि हमने इनसे पढ़ा है ज़बरदस्ती, नहीं, राइट? गेटिंग माई पॉइंट और नॉट? सो, uh, मैंने उनको यही जवाब दिलाया जिन्होंने बोला था कि कुछ पैसे दो तो हम इंटरव्यू दे के आपका नाम लेंगे। हमने कहा आपकी ज़रूरत हमें नहीं है, पर फिर भी अगर आपका माइंड चेंज हो कि आपको सही चीज़ें बतानी है, आप आ जाओ, मैं स्वागत करता हूँ, आपका इंटरव्यू मैं लूँगा, राइट? गेटिंग माई पॉइंट और not? So don't worry, I will bring all the nice people on this platform, और वो वही चीज़ बताएंगे जो उन्होंने की है, कुछ भी गलत इन्फॉर्मेशन नहीं, ठीक है? शुरुआत करें, है ना? चलिए, थैंक यू। सो देखिए, आज पहले एक सवाल करेंगे। मेरी थोड़ी सी एनर्जी आज हो सकती है कम हो क्योंकि तबीयत थोड़ी सी कमज़ोर है, बट एनीवेज आप लोगों से बात करके फिर से एनर्जी आ रही है। तो देखिए, ये सवाल है, कल हमने वेन डायग्राम का बेसिक किया था। ये क्वेश्चन जरा ध्यान से देखो, कह रहा है कि एक विलेज है, उसमें 60% जो, अ, आपकी फैमिलीज़ हैं उनके पास गाय है, प्रत्येक के पास गाय है, राइट? दे हैव काउस। और 30% जो फैमिलीज़ हैं उसमें एक भैंस है, यानी बफेलो। और कह रहा है कि 15% जो फैमिलीज़ हैं उनके पास गाय और भैंस दोनों हैं। टोटल नंबर ऑफ फैमिलीज़ आपको दिया है 96 है। सो कह रहा है कितने ऐसी फैमिलीज़ हैं जिनके पास गाय या भैंस दोनों नहीं है, ठीक है। सो बहुत सिंपल है, देखो आप वेन डायग्राम ऐसे क्विकली प्लॉट करोगे, आप कहोगे ये वैल्यू 60% है, एक वैल्यू आपकी 30 है, और यहाँ पर आपको वैल्यू कितनी दी है 15। मैंने percentage का सिंबल नहीं लगाया है क्योंकि उसकी ज़रूरत नहीं है, राइट? percentage का सिंबल बाद में लगा लेंगे। आप बताओ इसका टोटल कितना होगा जिसके पास गाय या भैंस होगी। आपको क्या 60 30 90, 90 माइनस 15 आपका कितना हो गया 75। यानी आप ये कह रहे हो कि 75% के पास या तो गाय है या भैंस है, है कि नहीं है? अब मैं छोटा सा सवाल आपसे ये पूछ रहा हूँ कि क्वेश्चन में कह रहा है कि जो टोटल फैमिलीज हैं वो 96 फैमिलीज हैं, in all there are 96 families in the village. तो कह रहा है कितने फैमिलीज के पास ना तो काऊ है ना ही बफेलो है, दैट इज द क्वेश्चन। आपसे एक छोटा सा सवाल है कि अगर 100% यानी टोटल फैमिलीज 100% हैं वो 96 हैं, तो आपको पता है कि यहाँ 75 परसेंट के पास कुछ ना कुछ है 25 परसेंट के पास कुछ नहीं है। तो इसका 25 परसेंट कैसे निकलेगा? वन फोर्थ करके। 25 परसेंट के पास कुछ नहीं है तो 25 परसेंट की वैल्यू 24 हो गई, जो कि आपका आंसर हो गया बी। सिंपल है, कुछ भी मुश्किल नहीं है इसमें, आसानी से सॉल्व कर लोगे, ठीक है। तो क्वेश्चन को पढ़ने में आपकी आदत होती है ना कि दिया होता है सब्जेक्ट्स, यहाँ गाय और भैंस है, तो उसमें कुछ फ़र्क नहीं है, you can easily solve it. तो 96 आपका 100 परसेंट है, ध्यान रखना, और आपको 25 परसेंट अगर निकालना है तो कितना होगा? By four twenty four, okay. अब देखो एक सवाल ये है, पढ़ते हैं जरा। देखिए ये सवाल मैंने क्रैश कोर्स में भी करवाए थे सेम क्वेश्चन। अभी percentage के बहुत सवाल होंगे, ठीक है, तो टेंशन मत लेना कि बस 40 सवाल हो गए और ख़त्म हो गया। क्रैश कोर्स में भी हुए थे क्वेश्चंस, पर मेरा ये ऑब्जेक्टिव है कि अभी एक बार में हो रहा है तो सारा एक साथ हो जाए, है ना। तो ये भी करवाऊंगा, इसके बाद और भी बहुत सारे सवाल percentage में होंगे अभी। तो देखिए कह रहा है आपसे कि तीन मशीन्स हैं आपके पास, एम वन, एम टू और एम थ्री, और फोर्टी परसेंट और थर्टी परसेंट जो है कह रहा है manufactured by M one and M two respectively, okay. तो एक स्टॉक पाइल ऑफ प्रोडक्ट दिया हुआ है और उसमें कह रहा है कि M one, M two, M three machine जो है वो उस बना रही है उस प्रोडक्ट को। इसमें कह रहा है कि फोर्टी परसेंट एम वन ने मैन्युफैक्चर किया और थर्टी परसेंट किसने किया, एम टू ने किया, ओके। अब कह रहा है थ्री परसेंट जो प्रोडक्ट है एम वन के वो डिफेक्टिव हैं, वन परसेंट जो प्रोडक्ट है वो एम टू के हैं वो डिफेक्टिव हैं, और नाइन्टी फाइव परसेंट जो प्रोडक्ट हैं एम थ्री के वो डिफेक्टिव नहीं है। अच्छा ये बताओ, अगर नाइन्टी फाइव परसेंट डिफेक्टिव अगर नहीं है तो फाइव परसेंट क्या है, डिफेक्टिव है। फाइव परसेंट क्या होंगे, डिफेक्टिव होंगे, ठीक है। मैंने उसको करेक्ट कर दिया कि सारे डिफेक्टिव का डेटा आ जाए। अब कह रहा है कि पूरे में से कितने percentage डिफेक्टिव होंगे, क्लियर और नॉट। तो देखिए एक लॉजिक जब मैं आपको पढ़ाऊंगा, आप स्पेशली जब आप percentage के बाद एवरेज में मूव करेंगे तो मैं एक लॉजिक बताता हूँ कि देखिए डिफेक्टिव अगर आप निकालते हो तो थ्री परसेंट डिफेक्टिव एक जगह आ गया आपका, वन परसेंट डिफेक्टिव एक जगह आ गया, फाइव परसेंट डिफेक्टिव एक जगह आ गया। ये किसी भी रेशियो में हो, जो नेट डिफेक्टिव होगा, जो नेट डिफेक्टिव होगा वो इन्हीं के बीच में होगा। लोवेस्ट वैल्यू आपकी वन है, हाईएस्ट वैल्यू आपकी फाइव परसेंट है, इन्हीं के बीच में आपका नेट डिफेक्टिव percentage होगा, ना तो इससे कम हो सकता है ना इससे ज़्यादा हो सकता है, ठीक है, क्लियर और नॉट। तो अगर आप आंसर देखने जाओगे तो ये चीज़ ध्यान रखना कि आपका आंसर फाइव परसेंट नहीं होगा, ठीक है। बाकी अभी मैं और अंदर आपको नहीं लेके जाऊंगा इसमें कि लॉजिक से आंसर कैसे लगा सकते हो, क्योंकि उसके लिए एवरेज का थोड़ा ज्ञान चाहिए आपको। तो अभी इतना लेकिन बता दे रहा हूँ कि इसमें फाइव परसेंट आंसर नहीं होगा आपका, ठीक है। और अगर आपको आंसर लेट से थ्री चाहिए तो थ्री बिल्कुल मिडिल में है, तो आपको ये भी इंश्योर करना पड़ेगा कि इनका फिर जो रेशियो होना चाहिए, जो प्रोडक्शन है वो सेम होना चाहिए, जो कि नहीं है। आपको दिया हुआ है कि यहाँ से फोर्टी परसेंट प्रोड्यूस हो रहा है, यहाँ से थर्टी परसेंट प्रोड्यूस हो रहा है, यहाँ से भी थर्टी परसेंट आपका प्रोड्यूस हो रहा है।
तो आपको ये दिख रहा है कि ये जो है ना सबसे ज्यादा मात्रा में इसका प्रोडक्शन हो रहा है। अगर ये सब बराबर होते one ratio one ratio one, अगर इस रेशियो में होते अगर ये, तो अब तो आपकी वैल्यू मिडिल में आ सकती थी। आप कहते हैं five three eight one nine divided by three करते थ्री परसेंट आता। लेकिन यहाँ पर इसकी मात्रा थोड़ी ज़्यादा है, इसकी मात्रा थोड़ी ज़्यादा है, तो आपका जो एवरेज होगा, जो आपका एवरेज होगा वो एग्जैक्टली थ्री होगा या नहीं होगा? जल्दी बताइए, क्या आपका एवरेज एग्जैक्टली थ्री होगा? देखो एग्जैक्टली थ्री तब होता जब ये तीनों सेम वेटेज रखते, वन वन वन, तो नाइन आता, इससे कम आना चाहिए। तो आपको उस लॉजिक से लगेगा कि ढाई परसेंट शायद है, clear. But still I am not going deeper into it, मैं आपको सीधे ऐसे सॉल्व करवाऊंगा कि आप क्वांटिटी ले लो, ज़्यादा बेहतर है। आप कहोगे हंड्रेड, लेट से मैंने कहा कि टोटल मैंने क्वांटिटी ले ली हंड्रेड, तो ये आपका हो गया फोर्टी, ये आपका हो गया थर्टी, ये आपका हो गया थर्टी, या फिर आप ऐसे कर लो फोर हंड्रेड, थ्री हंड्रेड और थ्री हंड्रेड ऐसे कर लो, और जल्दी से आप निकालो कि कितने कितने डिफेक्टिव हैं। तो आप कहोगे इसका थ्री परसेंट निकालोगे तो आपको मिलेगा ट्वेल्व, इसका वन परसेंट निकालोगे तो थ्री, इसका फाइव परसेंट निकालोगे तो कितना आ जाएगा फिफ्टीन। सो कितना हो गया आपका थर्टी डिफेक्टिव आपको मिले आउट ऑफ वन थाउजेंड, मिला कि नहीं मिला? तो ये वैल्यू आपकी कितनी आ गई, थ्री परसेंट आई। क्लियर? क्या सभी को क्लियर है बात? Is everyone clear about it? Okay, सभी को समझ में आ रहा है? मैंने कहा कि ये वैल्यू फोर हंड्रेड लिया, ये वैल्यू मैंने थ्री हंड्रेड लिया, ये वैल्यू मैंने थ्री हंड्रेड लिया, क्योंकि फोर्टी थर्टी थर्टी होगा, एम थ्री होगा। इसका फाइव परसेंट डिफेक्टिव गया आपका, इसका फाइव परसेंट डिफेक्टिव गया तो ये वैल्यू फिफ्टीन आ गई, इसका वन परसेंट डिफेक्टिव गया तो ये वैल्यू थ्री आ गई, इसका फोर हंड्रेड का आपका थ्री परसेंट डिफेक्टिव गया तो ये वैल्यू ट्वेल्व आया, तो ये वैल्यू आपकी हो गई थर्टी, और टोटल वैल्यू अगर आपकी वन थाउजेंड है तो टोटल जो डिफेक्टिव का percentage आया वो वैल्यू कितना आया, वो थ्री परसेंट आया। अच्छा, मैंने अभी बोला था कि थ्री से थोड़ा कम होना चाहिए, ये थ्री से कम नहीं है, एग्जैक्टली थ्री परसेंट है। ये मैं आपको एवरेज में प्रॉपरली एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। एक्चुअली उसके लिए वेट आपको प्रॉपर समझाना पड़ेगा, तो मैं अभी उसको वापस नहीं उठाऊंगा। एवरेज में मैं आपको समझाऊंगा तो आप एवरेज के बेसिस पे भी आंसर डायरेक्ट लगा पाओगे। क्लियर? सभी को क्लियर हुआ? ओके। देखिए यहाँ पर जो तीसरी वैल्यू है वो दी नहीं हुई है, फोर्टी थर्टी, तो बाकी थर्टी परसेंट ही होगा, बाकी थर्टी परसेंट ही होगा। तो अभी जो पिछला वो केस मैं आपको बता रहा था ना वन थ्री फाइव वाला, इसमें ये वैल्यू एग्जैक्टली यहाँ पर ये थ्री बन रही है। क्लियर? तो मैं ये बाद में एक्सप्लेन कर दूंगा कि ऐसा क्यों हो रहा है, जब मैं एवरेज पढ़ाऊंगा तो ये, ये केस मैं दोबारा समझा दूंगा, ठीक है। अभी मैं पिछला कर रहा था कि थ्री से कम होगा, ऐसा नहीं है, यहाँ पर एग्जैक्टली थ्री आ रहा है। ऑलराइट, क्लियर है सभी को? अभी आप डायरेक्ट कर लो, ज़्यादा दिमाग मत लगाओ। अब देखिए ये जो सवाल है इसमें कोई, अ, जो बात कर रहा है पॉलिटिकल प्रेफरेंस सर्वे, इसमें वन टू एंड थ्री करके है, मतलब ये वेन डायग्राम है और थ्री वेन डायग्राम का क्वेश्चन है, ठीक है। तो पहले मैं आपको थ्री वेन डायग्राम थोड़ा सा बताता हूँ क्या होता है। अगला सवाल देखते हैं तब तक। अगला सवाल भी थ्री वेन डायग्राम का है, एप्पल, ऑरेंजेस, बनाना, तीन है ना, ठीक है, क्लियर। तो मैं जरा आगे बढ़ रहा हूँ, ओके, ध्यान से देखो। <coughs> ध्यान से देखो, देखिए अभी थ्री वेन डायग्राम को आप थोड़ा अच्छे से समझ लेना, क्योंकि यहाँ पर मेजर कंफ्यूजन लोगों को होता है और थ्री वेन डायग्राम अपने आप में काफ़ी कॉम्प्लेक्स हो जाता है अगर आप इसको समझते नहीं हो तो। तो एक चीज़ ज़रा ध्यान से देखो यहाँ पर, अगर मैंने आपके सामने थ्री वेन डायग्राम लिखे हैं तो इसमें कुछ चीज़ों को आपको समझना बहुत ज़रूरी है। जैसे मैंने कहा लेट्स से ये ए है, ये मेरा बी है और ये मेरा सी है। देखो ये जो रीज़न है, ये वाला जो रीज़न है, ये आप देखोगे तीनों में आ रहा है। अगर मैं इस रीज़न की बात करूं तो ये रीज़न तीनों में आ रहा है, कॉमन इन ऑल। इसको हम बोलते हैं A intersection B intersection C, ठीक है, क्लियर और नॉट? सभी को क्लियर है? A intersection B intersection C, that's clear. ये जो रीजन है, केवल अगर इस रीजन की मैं बात करूं तो ये केवल दो में कॉमन है, ध्यान रखना, this is common in only two. इसको हम बोलते हैं A intersection B but not C, ध्यान रखना। अगर मैं आपसे बोलता हूं लेट्स से कि मुझे पता करना है कि ए इंटरसेक्शन बी क्या है, मतलब वो वैल्यूज जो ए में भी आती हों और बी में भी आती हों, तो वो वैल्यूज अगर मैं बात करूंगा तो ये पूरा हो जाएगा इसमें, this is entire region is A intersection B. लेकिन अगर मैं आपसे बोलूं कि A and B, A and B but not C, but not C, मतलब ए और बी तो चाहिए जो कॉमन हो, लेकिन उसमें सी नहीं होना चाहिए, तो फिर हम बात करेंगे कि आपको इतना नहीं लेना है, ये वाला पोर्शन छोड़ देना है, ये पोर्शन नहीं चाहिए मुझे, मुझे केवल ऊपर वाला पोर्शन चाहिए, राइट। सो देखिए ध्यान से यहाँ पर कि सबसे इंटरेस्टिंग चीज जो आपको समझनी है वो ये समझनी है कि जो भी तीन वेन डायग्राम्स होते हैं, इन तीनों वेन डायग्राम्स में कौन-कौन से जोन्स होते हैं। जैसे मैं आपको अब जोन्स लिख के दिखाऊंगा तो आपको थोड़ा सा बेहतर समझ में आएगा। तो ये जोन्स मैं कैसे लिखूं, कुछ चीज़ें मुझे यहाँ से हटानी पड़ेंगी, राइट। सो एक मिनट मैं कोशिश करता हूँ कि मैं इसको इरेज कर पाऊँ, अगर ऐसे हो जाए तो ठीक है, वरना मैं फिर से डायग्राम ही बना दूंगा, फिर से बना देता हूँ ताकि आपको बेहतर मैं समझा पाऊँ। तो देखिए यहाँ पर एक लिया मैंने, दो लिया और ये तीन लिया। तो देखिए आपको अंडरस्टैंड क्या करना है। अगर मैं आपसे बोलता हूं कि मैं ब्लैक कलर से बनाऊंगा ओनली वन वाले रीजन, ओनली वन का रीजन ये होता है जिसमें केवल और केवल एक की ही बात हो रही हो। ये देखो ये ओनली वन वाले रीजन है, इनको मैं ब्लैक से बना रहा हूं, राइट। केवल एक, ये रीजंस हैं जिसमें केवल एक कैरेक्टरिस्टिक है, राइट। अब मैं आपसे बोलूं कि मुझे ओनली टू वाले कैरेक्टरिस्टिक चाहिए, ओनली टू को मैं ग्रीन कलर से बना रहा हूं, ध्यान से देखना, इसमें केवल दो कैरेक्टरिस्टिक कॉमन है, ओनली टू, ये वाले रीजंस हुए। और अगर मैं आपसे बोलूं कि मुझे ऑल थ्री वाले चाहिए, सो ऑल थ्री देखो मैं इस कलर से बना रहा हूं, ये ऑल थ्री, ये तीनों में कॉमन है। तो इसेंशियल अगर मैं डिवीजन करूंगा तो आप ध्यान से समझो इसको कि जो ये रीजन है उसमें तीन रीजन आपको मिलेंगी जिसमें आप बोलोगे ओनली वन, ओनली वन को मैंने ब्लैक कलर से बनाया तो मैं लिख देता हूं ओनली वन की अगर बात होती कभी भी ओनली वन, तो ये हो गए आपके ब्लैक वाले रीजन सारे। ये ध्यान देना बहुत अच्छे से, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये कंफ्यूजन सबसे ज़्यादा रहता है लोगों को कि रीजंस क्या क्या हैं। ग्रीन कलर से मैंने जो रीजंस बनाए हैं वो रीजंस आपके हैं ओनली टू, ओनली टू, इसको आप एग्जैक्टली टू भी बोल सकते हो, इसको आप एग्जैक्टली वन भी बोल सकते हो। तो मैं एग्जैक्टली भी लगा देता हूं आगे, एग्जैक्टली, एग्जैक्टली, और ये भी आपका क्या हो गया, एग्जैक्टली, ठीक है। फिर जो तीसरा कलर मैंने आपको दिया था, ये वाला कलर, इसको ध्यान से देखना, ये वाला रीजन क्या था, ये वाला रीजन था ऑल थ्री। जो तीनों में कॉमन एलिमेंट्स होंगे उनको हम बोलेंगे ऑल थ्री। अब देखिए एग्जामिनर जब आपका क्वेश्चन बनाता है तो वो कई सारी चीजें आपसे पूछ सकता है, लेकिन ये तीन मेजर जोन्स हैं। क्या आपको पता हो कि ओनली वन क्या है, ओनली टू क्या है और ओनली थ्री क्या है। ओनली थ्री या एग्जैक्टली थ्री या ऑल थ्री एक ही बात है। अब देखिए कई बार अगर मैं आपसे अब सवाल पूछूं लेट्स से कि A A intersection B, A intersection B को आपको समझना है ये क्या होगा। ये अगर मैं बोलता हूं कि ये ए है, ये बी है और ये सी है, तो आपको ध्यान से देखना है। ए इंटरसेक्शन बी का मतलब हुआ ये ग्रीन वाला पोर्शन ऊपर वाला, इतना सा ग्रीन, और ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन, इन दोनों को मिला के आप बोलोगे कि ए इंटरसेक्शन बी है। लेकिन अगर मैं आपसे बोलूं कि मुझे ए इंटरसेक्शन बी चाहिए लेकिन सी नहीं चाहिए, ए इंटरसेक्शन बी चाहिए लेकिन सी नहीं चाहिए, मतलब ये वाला रीजन जो है ना, इसमें सी भी आ रहा है, ध्यान देना, ए बी सी तीनों है। ये पूरा रीजन है जिसमें ए बी कॉमन है, इसमें ये रीजन हटाओगे तो ये वाला जो ग्रीन पोर्शन है, ये वाला, इसको आप बोलोगे ए और बी है लेकिन सी नहीं है। Clear? This is one of the thing that you need to understand. इसके अलावा देखो इसमें कई सारे जो टर्म होते हैं मैं आपको क्विकली क्विकली अंडरस्टैंड करा देता हूं, और ये चीज आप समझ लो, नोट करने की जरूरत नहीं है, वो बाद में आप खुद से लिख सकते हो। जैसे मैंने बोला आपसे at least one, at least one का मतलब होता है कम से कम एक। अगर मैं हिंदी में लिखूंगा तो ये होगा कम से कम एक। आप बताओ एटलीस्ट वन का मतलब क्या होगा? कम से कम एक की अगर मैं बात कर रहा हूं तो क्या वो हो गया वन वाला भी चलेगा, एग्जैक्टली वन वाला भी चलेगा, कम से कम एक में एग्जैक्टली टू वाला भी चलेगा, यस, कम से कम एक में एग्जैक्टली थ्री वाला भी चलेगा, यस। तो अगर मैं कम से कम एक की बात कर रहा हूं तो मैं सबकी बात कर रहा हूं, I am talking about all, मतलब मैं इंटायर सेट की बात कर रहा हूं। एग्जाम में ऐसे सवाल आते हैं कि कम से कम एक, एबीसी में से कम से कम एक, क्लियर? सो कम से कम एक का मतलब ये होता है कि हम सबकी बात करें, we are talking about everything on this set, A B C, सब कुछ चाहिए मुझे अगर मैं कम से कम एक की बात कर रहा हूं। अगर मैं एक शब्द इसमें लिखता हूं, ध्यान से देखना, जो है एटलीस्ट टू, ये रीजन आपको बस देखना है यहां पर, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। एटलीस्ट टू का मतलब होता है कम से कम दो। कम से कम दो का मतलब जरा ध्यान से देखना क्या है। कम से कम दो का मतलब ये हुआ कि मुझे ओनली वन वाले रीजन नहीं चाहिए, ये ब्लैक वाला रीजन हटा दो। अगर ब्लैक वाला रीजन हटा दोगे तो आपके पास बनेगा कौन सा रीजन, ग्रीन वाला, और ग्रीन वाले के अलावा आपको ब्लू वाला रीजन मिलेगा, ये वाला रीजन। तो ग्रीन प्लस ब्लू जो आपका रीजन होगा वो एटलीस्ट टू होगा, दो वाले एंड तीन वाले ये चलेंगे, तो ग्रीन प्लस ब्लू, राइट।
अगर मैं आपसे बोलूं एटलीस्ट थ्री, देखो एटलीस्ट थ्री का मतलब क्या हुआ, सिर्फ ये ब्लू वाला रीजन जो आपको दिख रहा है, क्योंकि यहां पर आपको तीनों का मतलब क्या है, एग्जैक्टली थ्री। एटलीस्ट थ्री का मतलब थ्री और थ्री से ज्यादा का तो सवाल ही नहीं उठता है, मैक्सिमम कॉमन तीन में आपस में हो सकता है, तो वही हम बात कर रहे हैं। So this value will be at least three, यानी ये वाला रीजन, ठीक है। अब देखो इसमें कुछ और टर्म है जो आपके इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, जो कि आपका हो जाता है एटमोस्ट वन। ये सब टर्म समझ लेना, एग्जाम में आ जाएंगे तो फिर बेहोश हो जाओगे अगर पहले से देख के नहीं जाओगे तो। एटमोस्ट वन का मतलब हिंदी में होता है अधिकतम एक। अब एक बात बताओ मुझे, अगर मैं कहूं आपसे अधिकतम एक, तो क्या एटमोस्ट वन और ओनली वन में कोई फर्क है क्या? ध्यान से देखो, एक ही बात है। अगर आप कहते हो एटमोस्ट वन, तो एटमोस्ट का मतलब क्या है कि मैक्सिमम वन ले सकता हूं मैं, ओनली वन, खत्म। एटमोस्ट वन का मतलब हो गया जिसमें एक ही सब्जेक्ट हो या एक ही न्यूज़पेपर की कहानी होगी तो न्यूज़पेपर की बात करेंगे। एटमोस्ट वन और अगर मैं कहूं only one, they are exactly same, they are exactly same. ये ऐसे टर्म्स एग्जाम में आएंगे तो आप कंफ्यूज नहीं होगे। अगर मैं आपसे बोल रहा हूं, ध्यान से देखना, एटलीस्ट थ्री, मैंने बोला था ना यहाँ एटलीस्ट थ्री है, तो इसका मतलब होता है ऑल थ्री, ऑल थ्री जो, जो तीनों में कॉमन एलिमेंट होते हैं, या और ये एटलीस्ट थ्री आपका बिल्कुल सेम होता है। अच्छा एक चीज मुझे बताओ कि ये जो एग्जैक्टली टू है, एग्जैक्टली टू है या ओनली टू आपका दिया हुआ है, अगर मैं इसको बोलता हूं एटलीस्ट टू तो वो आपको समझ में आ गया मैं किस रीजन की बात कर रहा हूं। अगर मैं आपसे बोलूं कि मुझे एटमोस्ट टू चाहिए, एटमोस्ट टू, तो जरा बताओ एटमोस्ट टू क्या होगा? एटमोस्ट टू का मतलब हो गया कि मुझे ये थ्री वाला रीजन नहीं चाहिए, बाकी ब्लैक वाला भी चलेगा, बाकी ये ग्रीन वाला भी चलेगा, लेकिन नीला वाला नहीं चाहिए मुझे। सो एटमोस्ट टू का मतलब आपको समझ में आ गया कि मुझे ब्लैक चलेगा और मुझे ग्रीन चलेगा, मुझे नीला नहीं चाहिए, राइट। नीला को छोड़ के सब कुछ जो है वो एटमोस्ट टू है। तो देखो ये जो बेसिक टर्म्स है ना, ये पहले पता होने चाहिए कि वो किस रीजन की बात कर रहा है और वो रीजन आपको यहां पर दिखाई देना चाहिए, राइट, यहां पर दिखना चाहिए। आप क्या करते हो कि वेन डायग्राम के क्वेश्चन जो होते हैं, जो मैथ्स में आते हैं, आप उनको क्या करते हो, हमेशा फॉर्मूले से करते हो। अच्छा है, जब सवाल बहुत सिंपल होता है तो फॉर्मूले में रख के चल जाता है, ठीक है। बट जब क्वेश्चन थोड़ा सा वेरिएबल में ट्विस्ट करेगा, आपका फॉर्मूला क्या होता है, आपको बिल्कुल घुमा देगा, क्योंकि वहां रीजनल क्लैरिटी नहीं होती है फॉर्मूले में। लेकिन यहां से आपको सब कुछ ऐसे ही दिखेगा, क्लियर और नॉट? सब कुछ ऐसे ही दिखेगा, आपको पता है कि ये ओनली वन वाला रीजन है, ये ओनली टू वाला रीजन है, ये थ्री वाला रीजन है। अगर मैं एटमोस्ट वन बोल रहा हूं तो क्या चलेगा, एटमोस्ट टू बोल रहा हूं तो क्या चलेगा, एटलीस्ट वन का मतलब क्या हुआ, एटलीस्ट टू का मतलब क्या हुआ, you know everything, that is very important. अब देखिए मैं आपको क्या बता रहा हूं, एक टर्म मैं और यूज करना चाहता हूं, वो आप मुझे बता दो।
समझ लो सब सीख गए। अगर मैंने बोला आपसे एटमोस्ट थ्री, एटमोस्ट थ्री का मतलब क्या हुआ? What is the meaning of at most three? At most three और एटलीस्ट वन, क्या ये दोनों सेम है? ये बताओ जरा। इस वेन डायग्राम में क्या एटमोस्ट वन अधिकतम ए, तीन और कम से कम एक सेम है? यस। तो एग्जाम में ध्यान रखना कि इन शब्दों का इस्तेमाल, इस शब्दों में आपको जाल में फंसाया जा सकता है, ये ध्यान रखना आप। क्लियर और not clear? So if it is given at least one, उसका मतलब भी है पूरा सेट, और अगर मैं आपसे बोलूं एटमोस्ट थ्री, इसका मतलब भी है पूरा set. Exactly three is different than at most three. At most three का मतलब वन भी चलेगा, टू भी चलेगा, थ्री भी चलेगा, लेकिन एग्जैक्टली थ्री का मतलब केवल थ्री। तो ये दोनों एक ही चीज है, राइट? गेटिंग माई पॉइंट और नॉट? सो जब भाषा में थोड़ा ट्विस्ट होगा तो आपको दिक्कत नहीं होगी अगर आप इसको समझते हो। अब फार्मूला प्रेमी लोग, फार्मूला चाहिए आपको ना, तो मैं फार्मूले को आपको डिराइव करके दिखाता हूं ताकि आपको क्लैरिटी हो कि ये फार्मूला कैसे बनता है और आपको कोई तकलीफ ना हो। तो बहुत इत्मीनान से और ध्यान से देखिएगा ताकि आपको सब कुछ बहुत अच्छे तरीके से समझ में आए। देखिए मैं यहाँ पर क्या करने जा रहा हूं, इसको आप ध्यान से देखना। मैं कुछ जोन्स लिख रहा हूं, वन टू थ्री। अब एक चीज आप ध्यान रखना कि जो मैंने वन टू थ्री लिखा है, इस वन टू थ्री का मतलब पहले समझ लो। वन टू थ्री का मतलब ये हो गया this is only on one, only one या एग्जैक्टली वन, जो भी लिखना है लिख लो। तो ओनली वन का मतलब है one plus two plus three, ये ध्यान रखना, it is one plus two plus three. ये जोन जैसे मैं बता रहा हूं ना, इनको ऐसे ही ध्यान रखना है, तो एग्जाम में आपके लिए बहुत सरलता और बहुत आसानी रहेगी। आपसे कहूंगा ओनली वन मतलब one plus two plus three, one का मतलब है एग्जैक्टली ये ओनली ए वाला, ओनली बी वाला, ओनली सी वाला। सही है, क्लियर है? दिस इज ओनली वन। फिर मैं आपसे बात करूंगा कि मेरे को जानना है ओनली टू, तो आप कहोगे यहां पर मैं डालूंगा जोन फोर, ये हो जाएगा जोन फाइव, ये हो जाएगा आपका जोन सिक्स। क्लियर? सो मैं यहां पर आपका लिख रहा हूं ओनली टू। अगर मैं ओनली टू में इंटरेस्टेड हूं तो ये बनाएगा जोन फोर, जोन फाइव और जोन सिक्स। क्लियर? किसी को कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए। फिर एक जोन में लिख रहा हूं यहां पर सेवन। ओके, तो ये हो गया आपका एग्जैक्टली थ्री, जिसको आप बोलोगे exactly three. So exactly three is nothing but zone seven, seventh zone है जिसको आप बोल दोगे। क्लियर? अब देखो, अगर मैं लेट से इस पूरे जो आपके सामने सेट लिखा हुआ है, इस पूरे सेट की वैल्यू निकालने वाली है, मुझे निकालनी है लेट से, तो आप जरा ध्यान से देखो, इस पूरे सेट की वैल्यू अगर मुझे निकालनी है तो मैं कैसे लिखूंगा? आप कहोगे it is simply going to be one plus two, ध्यान से देखना, plus three plus four plus five, क्या ऐसा होगा?
five plus six plus seven, is it right और नॉट? अगर मैं इन सारे जोन्स का सम कर दूं, अगर मैं इन सारे जोन्स का सम कर दूं तो मुझे क्या मिलेगा? मुझे सिंपली मिल जाएगा इसका sum. But the question is कि अब आपको जो सम निकालना है उसको मुझे किस फॉर्मेट में रिप्रेजेंट करना है। मैं ये जानना चाहता हूं कि अगर ये ए है, ये बी है और ये सी है, तो मैं इसको कुछ उस फॉर्मेट में लिखना चाहता हूं जिसको आप बोलोगे N A N B N C. ऐसा दिमाग में आ रहा है, ऐसा लग रहा है आपको कि उस फॉर्मेट में अगर लिखा जाता तो मुझे ज़्यादा अच्छा लगता, ठीक है। तो अब उस फॉर्मेट की तरफ मैं मूव करने जा रहा हूं, तो मेरा पहला टारगेट क्या है कि मैं ये लिखूं कि A plus B plus C, जिसको आप बोलोगे simply N A union B union C मुझे निकालना है। लेकिन अगर मैं ए बी सी को सीधा सम करूं तो देखो क्या क्या मिलेगा। आप अगर ए बी सी को सीधा सम करोगे तो जरा बताओ क्या मिलेगा। आपको मिलेगा वन प्लस ये वैल्यू आपकी हो जाएगी फोर प्लस सेवन। मैं आपको फॉर्मूले तक ले जा रहा हूं और ये चाह रहा हूं कि आप इन जोन्स को अच्छे से देख लें ताकि आपको तकलीफ ना हो। फिर आप कहोगे ये वैल्यू हो जाएगी टू प्लस सेवन प्लस, ये सारे जोन्स को लिख रहा हूं। जैसे मैंने टू बोला ना, तो टू में क्या क्या आ रहा है ये मैंने पूरा लिख दिया, मतलब बी में क्या क्या आ रहा है वो लिख दिया। फिर मैं इसमें जा रहा हूं तो इसमें मैं वही लिखूंगा आपका थ्री प्लस, ध्यान से देखना, थ्री प्लस ये वैल्यू आपकी हो गई सिक्स फाइव सेवन, सिक्स, और ये हो गया आपका फाइव और ये हो गया आपका सेवन, ठीक है। ये सारी वैल्यू जब आपने देखो ध्यान से लिख दी, अब आपको पता है ये आपने A plus B plus C लिखा है, A plus B plus C लिखा है, लेकिन मुझे क्या चाहिए? मुझे चाहिए था N A union B union C, मुझे चाहिए N A union B union C. अब आपको पता है कि आपको ये वैल्यू जो है ना दो दो बार काउंट नहीं करनी। अगर आप यहां पर ध्यान से देखो तो वन यहां एक बार आ गया, टू कहां पर आया, यहां टू एक बार आ गया, थ्री यहां पर एक बार आ गया। अब बताओ मुझे फोर आ गया इसमें कि नहीं? आप कहोगे फोर भी यहां पर आ गया। फिर मैं कहूंगा फाइव आ चुका है, यहां आ चुका है, सिक्स आ चुका है, आप कहोगे सिक्स यहां आ चुका है, सेवन आ चुका है, यहां आ चुका है। अब देखो कुछ एक्स्ट्रा वैल्यूज हैं आपके पास, फाइव यहां एक्स्ट्रा है, सिक्स यहां एक्स्ट्रा है, सेवन यहां एक्स्ट्रा है, और आपका यहां पर आपको सेवन एक्स्ट्रा दिखेगा। तो ये वैल्यूज आपको एक्स्ट्रा दिख रही है कि नहीं दिख रही है? देखो मुझे तो वन से सेवन तक अगर मैं सम कर लूं तो मुझे इस पूरे सेट का सम मिल जाएगा। वन से सेवन तक का सम करने से मुझे पूरा सेट मिल जाएगा। लेकिन जब आपने देखा कि केवल ए बी सी को अगर मैं साथ में जोड़ दूं अलग अलग लिख के, तो कई सारी वैल्यूज एक्स्ट्रा काउंट हो रही हैं, वो होनी भी है। अगर मैं दो सेट लेता हूं खाली तो आपको पता है इसको दो बार काउंट करते हो, यहां तो तीन सेट है, तो double double triple triple counting हो रही है। अब लॉजिकली अगर मैं आपको इस चीज को समझाऊंगा तो आपको ज्यादा बेहतर समझ में आएगा। अभी मैं आपको मैथमेटिकली लिख के दिखा रहा था कि देखो इतने जोन फालतू में काउंट हो गए। अब अगर जोन फालतू में काउंट हो गए तो अब क्वेश्चन है इनको हटाएं कैसे। अब जरा मैं वापस लेके जा रहा हूं और आपको मैं सीधा अब समझा पाऊंगा कि आप सीधा जो फॉर्मूला रट के आए हो उसको आप कैसे यहां से डायरेक्ट लिख सकते हो। ध्यान से देखो, अगर मैंने बोला कि ये ए है, ये बी है और ये सी है, आपसे एक छोटा सा मेरा सवाल है, वो आप लोगों को बताना है, ध्यान से देखना कि मैंने आपसे बोला कि लेट से मुझे लिखना है N A union B union C, इसका मतलब है मुझे इनका सम चाहिए, I want the entire set. तो पहला चॉइस है, आप कहोगे आप लिख सकते हो N A plus N B plus N C. अब मैं एक चीज आपसे पूछूँगा जो आपको जवाब देना है, जब भी मैंने एन ए लिखा तो आप मुझे बताओ ये वाला जोन एक बार आया कि नहीं आया? आप कहोगे यस आया। फिर मैं कहूँगा कि मैंने एन बी लिखा, जब मैंने एन बी लिखा तो बी के पूरे एलिमेंट आएँगे, तो क्या ये सेट एक बार आया? आप कहोगे यस। मैं आपसे ये पूछूँगा छोटा सा कि ये वाला रीजन दो बार काउंट हुआ कि नहीं हुआ? आप कहोगे यस, दो बार काउंट हो गया, दो बार काउंट हो गया। फिर आप कहोगे कि देखो जब आप लिखोगे यहाँ पर N, N A, N B और फिर आपने एन सी लिखा, तो देखो एन सी जब आप लिखते हो तो तब भी आपको ध्यान देना है कि ये वाला जो रीजन है, ये वाला रीजन जो है, ये वाला रीजन भी दो बार काउंट होगा, एक बार बी के साथ एक बार सी के साथ। ऐसे ही जो ये वाला रीजन है, ये रीजन आपका दो बार काउंट होगा, एक बार ए के साथ एक बार सी के साथ। तो आप खुद देख रहे होगे कि जो कॉमन रीजंस हैं वो दो दो बार काउंट हो रहे हैं, और ये जो मिडिल वाला रीजन है ये तीन बार काउंट हो रहा है। It is being counted how many times? Three times. तो इनका सब्ट्रैक्शन का काम अब मैं करूँगा। तो आप कहोगे एक्स्ट्रा जो जो काउंट हुआ इसको सब्ट्रैक्ट करो। ए इंटरसेक्शन बी सब्ट्रैक्ट किया, इसके बाद मैंने एन बी इंटरसेक्शन सी एक बार सब्ट्रैक्ट किया, क्योंकि ये दो दो बार काउंट हो गए हैं कॉमन रीजन, तो मैं इनको सब्ट्रैक्ट करता जा रहा हूँ। एन सी इंटरसेक्शन ए मैंने एक बार सब्ट्रैक्ट किया। अब मैं आपसे पूछूँगा कि इस सब्ट्रैक्शन में अब क्या मेरा सेट टोटल मिल गया? आप ध्यान से देखना, आप कहोगे कि जो ऑल थ्री है उसको ध्यान से देखो, वो एन ए में एक बार आएगा, एन बी में एक बार आएगा, एन सी में एक बार आएगा। ऑल थ्री की बात कर रहा हूँ, एक एक बार इन तीनों में आएगा। ए इंटरसेक्शन बी की जब बात करेंगे तो ए इंटरसेक्शन बी में ये वाला रीजन एक बार माइनस हुआ, यहाँ से भी एक बार माइनस हुआ, यहाँ से भी एक बार माइनस हुआ। तो जो तीनों में कॉमन है वो एक एक बार जुड़ा पहले N A, N B, N C में, और फिर एक एक बार माइनस भी हो गया। यानी कॉमन जो रीजन है तीनों में वो क्या हुआ, वो तीन बार जुड़ा और तीन बार चला गया। अब उसको वापस लाने के लिए ना ऐसा तो नहीं कर सकते ना कि उसको हम रखेंगे नहीं, उसको एक बार काउंट करना है। तो वो एक बार हम यहाँ से उठा के अब अलग से इसको जोड़ देंगे, तो N A intersection B intersection C करके ऐसे मिल जाएगा। ये आप फॉर्मूला रटते हो। अगर मैंने कोशिश करी है, ईमानदार कोशिश करी है कि आपको समझ में आए, मुझे नहीं पता कि कितने लोगों ने इसको ध्यान से देखा होगा। कई लोग तो तुरंत ही सरेंडर कर देते हैं कि नहीं नहीं हमें सीखना नहीं है, हमें सिर्फ रटना है, ठीक है। तो वो आपकी चॉइस है। I try to explain you कि ये जो रीजन जो तीनों में कॉमन है वो तीन बार जुड़ा इसके साथ N A, N B, N C के साथ, और तीन ही बार वो माइनस हो गया जब हमने ये सब्ट्रैक्ट किया। उसको हमें एक बार रखना है, इसलिए हमने एक बार लास्ट में ऐड कर दिया। ये आपका फॉर्मूला बनता है। अगर आप इसको समझ जाओगे ना तो आपको फॉर्मूला कभी नहीं रटना पड़ेगा, right, because you know it how it is written, you will never have any problem, ठीक है। उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। एनीवेज वापस जाते हैं, अब जरा सवाल देखते हैं, जो क्वेश्चंस थे तीन वाले, जरा देखते हैं क्या सवाल थे। सवाल जो होंगे वो आसान होंगे, बिल्कुल मुझे पता है, बट फिर भी मैंने आपको अंडरस्टैंडिंग थोड़ा बेहतर देने की कोशिश करी है।
देखो यहाँ कह रहा है कि एक सर्वे हुआ है, उसमें कह रहा है 78% जिनसे पूछा गया है वो कह रहा है कि at least one of the proposal के फेवर में थे, 1 2 3। अच्छा आप बताओ, अगर एटलीस्ट शब्द का इस्तेमाल हुआ है, एटलीस्ट 1 2 3 का मतलब क्या हुआ? ऑल थ्री, ऑल थ्री हुआ, या एटलीस्ट 3 का मतलब क्या हुआ? जितने लोगों से सर्वे लिया गया, कह रहा है सर उसमें से 78% जो है कम से कम 1 2 3 के फेवर में थे, कम से कम किसी एक के। तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि अगर मैं ये तीनों यहां बनाऊंगा तो इसका जो टोटल निकल के आएगा वो 78% निकल के आएगा? यस, एक चीज ये तो बोल सकते हो ना, क्लियर और नॉट? मैंने क्या बोला कि इसमें दिया हुआ है कि जब सर्वे कराया गया तो 78% कम से कम 1 2 3 किसी ना किसी के फेवर में थे। तो अगर वो किसी ना किसी के फेवर में थे तो मैंने कहा अगर मैं ये वेन डायग्राम ड्रॉ करूंगा तो इसका टोटल 78% फॉर श्योर आएगा, क्योंकि जो बाकी के 22% है वो किसी के फेवर में नहीं है। फिर आपसे क्या कह रहा है कि 50% जिनसे पूछा गया वो प्रपोजल 1 के फेवर में थे, यानी ये वैल्यू जो प्रपोजल 1 है वो 50% हो गया। 30% जो है प्रपोजल 2, तो यहां मैंने 2 लिखा है, इसको मैंने कर दिया 30%। और आपसे कह रहा है कि 20% ने प्रपोजल 3 को फेवर किया, तो ये प्रपोजल 3 है आपका और ये वैल्यू आपकी कितनी है, 20% हो गई। फिर आपसे कहता है 5% ने तीनों को फेवर किया, तो मैंने 5% को उठा के यहां लिख दिया, ठीक है। अब बताना है what percentage of those asked favoured more than one of the 3 proposals. Okay, ये ध्यान से देखना है, this is very very interesting thing. देखो इन्होंने क्या पूछा है आपसे, इन्होंने पूछा है कि जितने लोगों से पूछा गया है उसमें से कितने percentage, राइट, कह रहा है कि इफ 5%, ये तो ऑल थ्री हो गया, what percentage of those asked favoured more than one of the 3 proposals. अच्छा बताओ मोर देन वन का मतलब क्या हुआ? What is the meaning of more than one? More than one का मतलब मुझे निकालना है 2 एंड 3, क्लियर और नॉट? गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? अगर मैं मोर देन वन की बात कर रहा हूं तो बताओ मैं क्या खोज रहा हूं? मोर देन वन का मतलब क्या ये रीजन चलेगा? यस। क्या ये रीजन चलेगा? यस। क्या ये रीजन चलेगा? यस। तो मुझे यही जानना है ना कि इसका टोटल क्या है, including this 5, including this 5, right और wrong, tell me, that's what I want. ये 5 और ये ब्लैक वाला यही चाहिए। मोर देन वन का मतलब यही होता है, मोर देन वन का मतलब यही होता है। अब देखो आपके दिमाग में ये आ रहा होगा कि इसको कैसे सॉल्व किया जाए, क्लियर और not, how to solve it. अब देखिए आपको करना क्या है, आपको करना क्या है, आप कोई भी एक वैल्यू एज्यूम कर लो। जैसे आपको पता है कि ये तीनों जोन इनका सम निकालना है मुझे, तो मुझे ओनली वन वाले माइनस करने पड़ेंगे। तो आप यहां पर कर क्या सकते हो, यहां पर या तो आप इवन जो फॉर्मूले का रूट है आप उसका इस्तेमाल कर लो, बट ये जोन समझना आपके लिए इंपॉर्टेंट था, क्योंकि बिना जोन समझे तो आप इसको सॉल्व भी नहीं कर सकते हो। तो आपने कहा कि देखो अब कैसे कर सकते हैं हम, टोटल हमें पता है कि 78% है, तो मैंने यहां लिख दिया कि ये वैल्यू 78 के बराबर है टोटल, यहां लिख दिया।
अब देखो राइट हैंड साइड में अगर आप जाओगे तो आप कहोगे आपको मिलेगा A plus B plus C, मैंने लिखा A plus B plus C, ये लिख दिया मैंने, ओके। अब देखिए ध्यान से, आपको आगे जो मिलता है उसको बहुत इत्मीनान से आपको देखना है। आपको मिलता है एन ए इंटरसेक्शन बी, मैं लिख रहा हूं ए इंटरसेक्शन बी, फिर मिलता है आपको minus N B intersection C, minus N C intersection A मिलता है आपको, और साथ ही साथ आपको मिलता है ये 5% प्लस में, मिलता है कि नहीं मिलता है? क्लियर नॉट? ये 5% आपको प्लस में मिलता है। ये सारी वैल्यूज होती हैं। मैं यहां से क्या कह रहा हूं कि अगर मैं आपसे बोलूं तो आप ये निकाल सकते हो कि N A intersection B, N B intersection C और एन सी इंटरसेक्शन ए का सम क्या है। यहां से निकल जाएगा या नहीं? जरा इसको कैलकुलेट करो। इसको अगर आप कैलकुलेट करोगे तो आप सिंपल सा क्या कहोगे, यहां तो 78 है, ये वैल्यू 50 थी, 80 बीस 100 बनी, 100 वो 105 बनी, और ये वैल्यू आपकी उधर जाएगी तो आपको देगी 27। सो इसेंशियली जो वैल्यू मेरे पास है एन ए इंटरसेक्शन बी, साथ ही साथ एन बी इंटरसेक्शन सी और साथ ही साथ एन सी इंटरसेक्शन ए, इसकी वैल्यू कितने लोगों को ये समझ में आ रही है कि ये 27 आ रही है? ओके, क्योंकि ये वैल्यू आपकी हुई 100, 105 माइनस 78, तो ये वैल्यू आपकी 27 आ गई। बट द क्वेश्चन इज कि क्या ये हमसे पूछ रहा है, क्या ये हमसे ये पूछ रहा है? नहीं। आपसे क्या उसने पूछा है ये ध्यान रखना, आपसे पूछा है कि 2 या 3। अब आप बताओ अगर ये आपके सामने मैंने लिखा है तो इसमें जो 3 वाला जोन है वो कितनी बार आ गया? एक बार यहां आ गया, एक बार यहां आ गया, एक बार यहां आ गया। क्या उसको 3 बार लेना है? नहीं, उसको 3 बार नहीं लेना है। क्लियर है नॉट? यहां पर अगर आपने ये वैल्यू कैलकुलेट करी देन इसमें आप एक चीज ध्यान से देखना, इसमें ये जो 3 वाला जोन है वो कितनी बार आया है? ये आपका आया है 3 बार, लेकिन मुझे एक बार काउंट करना है। सो आप कहोगे इसमें मुझे 10% माइनस करना पड़ेगा। अभी 10% अगर मैं इसमें माइनस करूं तो जो वैल्यू आपके निकल के आएगी ना 17%, ध्यान देना 10% और माइनस होकर जो वैल्यू मिलेगी 17%, ये हुआ ये ब्लैक प्लस ये वाला रीजन, तो आपकी वैल्यू कितनी हो गई 17%। क्लियर हुआ? देखिए बहुत अच्छा सवाल था। जिन लोगों को ये क्लैरिटी ही नहीं है वेन डायग्राम की, कई लोग इस धोखे में रहते हैं कि उनको वेन डायग्राम आता है क्योंकि उनको फॉर्मूला रटा हुआ है। सिर्फ फॉर्मूला रटा होने से वेन डायग्राम में सारे सवाल नहीं होंगे, क्लैरिटी होनी चाहिए कि मुझे निकालना क्या है। जैसे यहां पर फॉर्मूला पता होने के बाद भी आप इस सवाल में फंस जाओगे अगर आपको जोन्स की क्लैरिटी नहीं है कि मुझे निकालना क्या है। मुझे निकालना है ब्लैक प्लस रेड, ये वैल्यू आप फॉर्मूले से निकाल भी लोगे 27, then you need to know कि यहां पर ये एक्स्ट्रा काउंट है 3 बार, ये 3 बार एक्स्ट्रा काउंट हो गया, और 3 बार अगर एक्स्ट्रा काउंट है, मुझे काउंट एक ही बार करना था बीच वाले जोन को, तो इसलिए मैं 2 बार यानी 5 इंटू टू टेन माइनस करूंगा। तो मेरी कोशिश है कि मैं आपको एक क्लियर अंडरस्टैंडिंग दूं, राइट। सो कोई चीज अगर दिमाग पे थोड़ी सी चोट करती है, कम समझ में आता है, तो बुरा मत माना करना, ठीक है।
देखिए टेन परसेंट मैंने कहाँ से माइनस किया, देखो भाई ये रीजन एक बार इसके साथ आया, वही बीच वाला रीजन इसके साथ आया, वही बीच वाला रीजन तीन बार आ गया इसमें। मुझे ये बीच वाला रीजन तीन बार नहीं काउंट करना है, मुझे एक ही बार काउंट करना है। एक आदमी को तीन बार काउंट नहीं कर सकते, इसलिए तीन बार अगर काउंट हुआ है तो दो बार घटा रहा हूं ताकि वो बैलेंस हो जाए, इसलिए सेवनटीन परसेंट आपका आंसर आ गया। ठीक है, क्लियर है सभी को? चलो जी एक सवाल और है, देखो इसको। देखिए इसमें क्या कह रहा है आपसे, देखो इसमें percentage का शब्द कहीं भी इस्तेमाल नहीं हुआ, फिर भी आप वेन डायग्राम समझ जाओगे, कर लो। कह रहा है ग्रुप है उसमें 140 पीपल हैं, 70 पीपल लाइक एप्पल, 70 ऑरेंजेस, 10 बनाना। इसमें से 35 दोनों एप्पल ऑरेंज और ऑरेंज बनाना और banana apple. If each of the people like at least one of the fruit then how many of these like all three fruits. फॉर्मूले से हो जाएगा सवाल, बहुत आसान सवाल है, इसमें कुछ भी नहीं है ऐसा कि कोई भी कॉम्प्लेक्सिटी हो। इसमें एक शब्द ये बहुत इंपॉर्टेंट है, देखिए कह रहा है कि हर एक आदमी कम से कम एक फ्रूट को जरूर पसंद करता है। तो अगर हर एक आदमी कम से कम एक फ्रूट को जरूर पसंद करता है ना, तो टोटल जो लोग इस वेन डायग्राम में आएंगे वो वैल्यू 140 के बराबर हो जाएगी। अगर सब एक एक नहीं पसंद कर रहे होते तो ऐसा नहीं होता, हमें नहीं पता ना कितने लोग कुछ भी पसंद नहीं करते हैं, कैन नॉट बी डिटरमिन्ड वाला केस बनता है। यहां पर केस है कि सारे 140 यहां रिप्रेजेंट हो जाएंगे। अब जो क्वेश्चन आपको दिया है वो आप फॉर्मूले से भी लगा सकते हो डायरेक्ट। आप कहोगे 140 टोटल है, N A union B union C, एक वैल्यू आपकी क्या है 70, एक वैल्यू आपकी कितनी है 70, है ना, एक वैल्यू आपकी कितनी है 110, ये हो गया। माइनस देखो आपको क्या है 35 माइनस 45 माइनस 55, ये हो गया। लास्ट में जो वैल्यू बचेगी वो तीनों में कॉमन वाली वैल्यू है, उसकी वैल्यू कितनी हो गई आपकी एक्स। क्लियर? अब आप क्विकली कैलकुलेट कर लो, ये वैल्यू आपकी होगी 135 और ये वैल्यू आपकी होगी 250। ठीक है, क्लियर और नॉट? ये आपकी होगी 135 माइनस में, अगर आप उधर लेके जाओगे तो ये आपकी बन जाएगी 275, और 275 में अगर आप 250 माइनस करोगे तो एक्स की वैल्यू 25 आ रही है, 25, 25, option C. Clear, this is option C. But देखिए फॉर्मूले को मना नहीं कर रहा हूं, वेन डायग्राम का जो फॉर्मूला है बहुत यूजफुल है, आप बिल्कुल ध्यान रखो उसको, लेकिन उसके साथ साथ ये क्लैरिटी इंपॉर्टेंट है, right? This clarity is extremely important. जैसे मैं आपको दिखा रहा हूं, जैसे आप इसको वेन में बनाते तो आप कहते हैं ये 70 है, ये 70 है, और ये वैल्यू मेरी कितनी जाएगी 110 है। फिर देखो आप ऐसे भी कर सकते थे, आप कहते हैं कि ये वैल्यू एक्स है, ऑल थ्री जो मुझे निकालना है। सो एप्पल और ऑरेंज वाले आपके कितने हैं 35, सो ये वैल्यू आपको पता है कितनी हो जाती, ये वैल्यू आपकी हो जाती 35 माइनस एक्स। ऐसे भी करके कर सकते हो। ये जो वैल्यू आपकी है, ये जो वैल्यू है, ये भी आप ऐसे लिख सकते हो। दूसरा जो आपको दिया है ऑरेंज और बनाना, ऑरेंज बनाना ये जाएगा ना आपका, एप्पल ऑरेंज ये हो गया आपका, ठीक है। फिर आपका ऑरेंज और बनाना कितना हो गया, तो कुछ उल्टा तो मैंने नहीं लिखा, ये आप चेक कर लेना। ये 35 है, ऑरेंज और बनाना आपका कितना दिया हुआ है 45, तो ये 45 माइनस एक्स बन जाता, ये वैल्यू आप 55 माइनस एक्स बन जाती है ना। यहाँ से भी आप इक्वेशन सीधा लिख सकते थे, मैं दिखा रहा हूँ कैसे, देखो ध्यान से। अगर आपने वेन में इनको रिप्रेजेंट कर लिया कि ऑल थ्री को मैंने एक्स बोल दिया, ये टोटल वैल्यू 35 है, तो ये रीजन 35 माइनस एक्स, ये 45 माइनस एक्स, ये 55 माइनस एक्स, क्वेश्चन के हिसाब से। तो देखो आप कैसे डायरेक्टली कर सकते हो इसको, ध्यान से देखना। 140 आपको पता है कि इस पूरे वेन डायग्राम की वैल्यू है। अब देखो पूरे वेन डायग्राम की वैल्यू मैं कैसे लिखूंगा। अगर मैं केवल 70 लिखता हूं, आप बताओ मुझे केवल 70 का मतलब क्या हुआ, क्या इतना कवर हो गया? यस, पूरा ये सर्कल 70 है ना, तो ये कवर हो गया। इसके बाद मैं आपसे कहूंगा कि एक चीज मुझे ये बताओ कि अब जो रीजंस बाकी हैं जो मुझे लिखने हैं वो क्या क्या हैं। तो आप कह सकते हो कि देखो एक तो ये रीजन कवर कर लो, 45 माइनस एक्स यहां लिख दो, तो मैंने लिख दिया कि चलो 45 माइनस एक्स मैंने यहां लिख दिया। अब आप कहोगे ये वाला रीजन अभी बाकी है, तो मैं कहूंगा ये रीजन मैं कैसे लिखूंगा। तो आप कहोगे पूरा 70 है, पूरा 70 है, तो इसकी वैल्यू आप एक्स के टर्म में निकाल सकते हो कि नहीं। ये सारी वैल्यूज आपको दी हुई है, 35 ये पूरा है, ये आपका 45 माइनस एक्स है, तो 75 माइनस एक्स है। आप एक्स के टर्म में इसकी वैल्यू लिख सकते हो। देखो ध्यान से, मैंने कहा ये 35 माइनस, ये आपका 35 है और ये आपका 45 माइनस एक्स है, तो ये आपकी वैल्यू कितनी हो गई, 45 और 35 आपका हो गया 80, हुआ कि नहीं हुआ, 80 माइनस एक्स। ये 70 है, ये 80 माइनस एक्स है, अगर आप सब्ट्रैक्ट करोगे इनको तो आपको ये मिलेगा सिंपली एक्स माइनस टेन, ये वैल्यू आ गई। सो आप इसको भी कवर कर सकते हो एक्स माइनस टेन लिख के यहां पर। फिर आपका देखो ये रीजन बाकी है, तो आप कहोगे ये वैल्यू कितनी है आपकी 45 और ये आपकी है 55 माइनस एक्स, सम करोगे तो बनेगा टोटल कितना 100 माइनस एक्स, और 110 में माइनस करोगे तो देखो 100 माइनस एक्स को अगर आप 110 में से माइनस करोगे तो ये मिलेगा आपको 10 प्लस एक्स, कुछ ऐसा मिलेगा। देखो ध्यान से, राइट, क्लियर है कि नहीं है। अब आप कहोगे यहां से 10 से 10 कैंसिल हो जाएगा, ये x से x cancel हो जाएगा, और आपकी जो x की वैल्यू है वो कितनी आ गई 140 माइनस 115, 25 आ गई कि नहीं? यस। तो कुल मिला के अगर आपको डायग्राम भी क्लियर है ना, डायग्राम अगर आपको क्लियर है, सो आप बिना फॉर्मूले यूज किए भी x के टर्म में भी लिख सकते हो, क्योंकि आपको क्लैरिटी है कि टोटल का मतलब क्या है। मुझे पूरे सारे सर्कल्स का सम कर लेना है, वो टोटल है। क्लियर? सभी को क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, है ना? तो देखिए आज की क्लास ना मैं थोड़ा अभी यहीं खत्म करूंगा, क्योंकि ये 40 क्वेश्चन जो थे, जो इवन पिछले क्रैश कोर्स में भी हुए थे, वो हो चुके हैं। और वेन डायग्राम की मैंने थोड़ी सी क्लैरिटी देने की आपको कोशिश करी। मैंने बताया कि आज मेरी थोड़ी तबीयत ठीक नहीं है, थोड़ा फीवर भी है मुझे, सो बट अच्छा हुआ कि आप लोगों ने साथ दिया तो एनर्जी से मैं पढ़ा पाया इस क्लास को। सो अभी इतना ही डिस्कशन करेंगे, नेक्स्ट क्लास में हम percentage को ही कंटिन्यू करूंगा। और देखिए जितने भी टाइप्स बाकी हैं सब कराऊंगा। मैंने बोला percentage में भी बहुत सवाल होंगे, अब ये शुरुआत थी, शुरुआत थी कि थोड़ा बेसिक्स हो गए, कुछ सवाल हो गए, वी डिड अराउंड 40, uh, क्वेश्चन हो गए, ठीक है, थोड़ी सी क्लैरिटी मिले भी और सारे बहुत सारे सवाल कराने हैं आपको <clears throat> ताकि, uh, कुछ कमी ना रहे, आपको ये ना लगे कि आप कहीं से भी लैग कर रहे हो, है ना, ठीक है। सो डायग्राम को भी ध्यान से रखो, फॉर्मूला भी ध्यान से रखो। I am not against the formulas, but I am against the formulas without understanding. Clear? I am against the formulas without understanding. Formulas क्या होते हैं पता है आपको? नंबर्स को जब जनरलाइज करते हैं तो फॉर्मूला बनता है, नंबर्स को जनरलाइज करने से फॉर्मूला बनता है। तो आप पहले उसके पीछे की अगर कहानी समझते हो तो कई बार नंबर लेवल पे ही हम क्वेश्चन कर लेंगे, हमें फॉर्मूले की जरूरत नहीं पड़ेगी। That is what I want कि आपको पीछे की कहानी बताओ, ठीक है। ऑलराइट, एक चीज मैं आपको और अपडेट कर देता हूं जल्दी से, है ना, कि कई लोगों ने मुझे मैसेज किया है कि क्या हमें क्वांटम CAT पढ़ना चाहिए कि नहीं, राइट। अम, मैं कोई CAT की बुक है क्वांटम CAT, ऑलराइट। अ, देखिए मैं आपको फ्रैंकली बता रहा हूँ कि मैंने किताबें नहीं देखी हुई हैं। अ, सर्वेश शर्मा की बुक मैंने एक बार पलटी हुई है, ऐसा नहीं है देखा हुआ है ऐसे पलट पलट के, कैसी बुक है, अच्छी किताब है, मैं ये ज़रूर कहूँगा, but I tell you it is not needed, believe me it is not needed, okay. अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपकी स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए, आप बेसिक थियरी कहीं से भी कर लो, ठीक है। आपने कोई बुक से किया होगा, कोई एसएससी की पब्लिकेशन बुक है, या किसी कोचिंग के मटेरियल से किया है, या किसी टीचर्स के नोट से किया है, बेसिक थियरी आप कहीं से भी कर लो। practice कंटेंट जो आपको यूज़ करना है लेट से, उसके बाद आपके पास कोचिंग के मटेरियल होंगे अगर आप तैयारी कर रहे हो कहीं ना कहीं से, देन आप मॉक्स पे मूव करिए। आपको किसी CAT बुक को लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि देखिए CAT की बुक्स भी ऐसा नहीं कि रोज़ अपडेट होती हैं, पुराने पुराने, अ, बुक्स हैं जो सवाल शायद 7-8 साल पहले के बने हुए हैं, दे आर नॉट अपडेटेड बुक्स। और वो क्वेश्चन आपको हर मॉक में किसी ना किसी फॉर्म में मिल जाता है। मॉक वाले क्वेश्चन जब बनाते हैं तो वो CAT वेट के क्वेश्चन रेफर करते हैं, ऐसा नहीं है। सो, मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि rather than buying a specific CAT book for your preparation, it is not needed. आप प्रीवियस ईयर के सेलेक्टिव क्वेश्चन करो, सेलेक्टिव सारे क्वेश्चन करने लायक नहीं रह गए, आपको पता है, एक ही टाइप के 10 सवाल आपको नहीं करने हैं, जस्ट सेलेक्टिव क्वेश्चन आप प्रीवियस ईयर के करो, वो करना चाहिए। देन आप मॉक टेस्ट में मूव करोगे जितना जल्दी से जल्दी हो सके। मॉक के क्वेश्चन के थ्रू आपका रिवीजन भी होगा और आपकी practice भी होगी। सो practice आप मैक्सिमम मॉक्स के थ्रू करिए। This is what I recommend rather than going and buying a book and again going through the complete process. That's not needed at all, right? So ये मेरा रिकमेंडेशन है। बाकी अगर आपके पास किताब है तो दैट्स नॉट ए प्रॉब्लम, आप करिए, अगर बुक है तो करो, बट अदरवाइज मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, मुझे नहीं लगता कि इसकी ज़रूरत है, ठीक है। अगर आपकी देखिए बेसिक्स क्लियर हैं, फंडामेंटल्स में आप अच्छे हो, अ, आपको छोटी-छोटी चीज़ें पता है कि सक्सेसिव percentage चेंज क्या होता है, डिस्काउंट percentage क्या होता है, believe me you don't need to read anything complex.
ठीक है, clear? You don't need to read any complex thing. मैं कॉम्प्लेक्स चीज़ें नहीं पढ़ाता हूँ, मैं आपको सिर्फ ये पढ़ाता हूँ कि अपने बेसिक रिएक्शंस को और बेहतर कैसे कर सकते हो। मैं आपको क्या पढ़ाता हूँ कि भाई आपका सक्सेसिव percentage इंक्रीज में रिएक्शन बेहतर कैसे हो सकता है। मैं आपको ये पढ़ाता हूँ कि आप डिस्काउंट percentage को जल्दी कैसे निकाल सकते हो या कोई पर्टिकुलर क्वेश्चन जल्दी कैसे कर सकते हो। तो ये सारा जो आइडिया निकलता है वो उन्हीं छोटी-छोटी चीज़ों से निकलता है। आप उसी पे फोकस करिए, उसको मजबूत करिए। CAT की किताब या कोई अननेसेसरी कॉन्सेप्ट आपको पढ़ने की नीड नहीं है, राइट। जैसे ज्योमेट्री में लास्ट ईयर लोगों ने बहुत सारी थ्योरम्स पढ़ी हैं, क्या उनकी ज़रूरत थी एग्जाम में? नहीं। अब ये क्वेश्चन ज़रूर हो सकता है कि कैसे पता कि ज़रूरत नहीं पड़ती। मैं आपको बता रहा हूँ, कोई भी एसएससी का पेपर जब भी बनेगा, थोड़े बहुत पैटर्न चेंजेस होते हैं कि कैलकुलेटिव पेपर हो गया इस बार का, जैसे आपको लगा, या आपको 18 का पेपर लगा कि, अ, कैलकुलेटिव था। 18 के अभी जब मैं 17 के टॉपर से बात कर रहा हूँ अभी, तो जब वो 17 का एग्ज़ाम दे रहे थे, मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, जब उन्होंने 17 का एग्ज़ाम दिया, I am talking about SSC CGL 2017 toppers, उनको क्या पता था कि ऐसा पैटर्न आएगा? नहीं पता था, ठीक है। 17 का जो पैटर्न आया उनको नहीं पता था कि ऐसा पैटर्न आने वाला था। उन्होंने क्या किया था, 16 के पैटर्न पे ही तैयारी कर रखी थी काफ़ी हद तक। बट कई लोग ऐसे हैं टॉपर्स में आप देखोगे जिन्होंने 180 प्लस स्कोर किए हैं, 185, 184, because they were good in basics. उनके फंडामेंटल्स क्लियर थे, वो क्वेश्चन को ऑप्शन एलिमिनेट करके कर पा रहे थे। जब मैंने कौशिक का इंटरव्यू लिया था तो कौशिक ने चीज़ बताई कि एक क्वेश्चन में कोई आइडिया नहीं था, but he could, could, he was able to you know eliminate options, right. तो जिन्होंने उस एग्जाम में 180 प्लस स्कोर किया 17 में विदाउट नोइंग कि ऐसा पैटर्न हो सकता है, राइट, क्या वो बहुत सारी थियरम्स रट के गए थे? नहीं। तो आप लोग ना अननेसेसरी चीज़ों के पीछे मत भागिए, मैं आपको इतना बता दे रहा हूँ। एग्जाम निकालने के लिए you don't need anything complex, right. You need to have clarity over subject, clarity. अगर आपको क्लैरिटी, मैं वही कहता हूँ कि छोटी-छोटी चीज़ों में आपके रिएक्शन बेहतर करवाना मेरा ऑब्जेक्टिव है, वो मैं करवाऊंगा। कि वेन डायग्राम है तो वेन डायग्राम के क्वेश्चन अगर आते हैं तो आप वेन डायग्राम समझ लो कि वेन डायग्राम क्या है, राइट। अगर वेन डायग्राम आपको क्लियरली समझ में आ गया देन आप क्वेश्चंस लगा लोगे, समझ रहे हो। सो आप topic wise, because otherwise syllabus का कोई एंड नहीं है। अगर आप कॉम्प्लेक्सिटी में घुस गए ना तो ज्योमेट्री को ही मैं आपको बता रहा हूं कि I can teach you for 1 year, एक साल मैं आपको ज्योमेट्री पढ़ा सकता हूँ, ठीक है। खूब सारी थियरम्स हैं, खूब सारी कॉम्प्लेक्स सिचुएशंस हैं, ट्रिविया हैं, जो आपको देखने में बड़ा अच्छा लगेगा कि अरे इतनी कॉम्प्लेक्स चीज़ें हम पढ़ रहे हैं, लेकिन एग्जाम में उनकी कभी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और एक दो सवाल अगर ऐसे आ भी जाते हैं मान लिया, तो उन एक दो सवालों के पीछे आप अपनी पूरी तैयारी में इतना डीप नहीं जाना है आपको, वो एक दो सवाल भी एग्जाम में मैनेज हो जाएंगे, मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आपके बेसिक रिएक्शंस अच्छे हैं तो आपके पास इतना टाइम होगा कि उन सवालों को भी आप जल्दी कर पाओगे।
ठीक है। तो देखिए एग्जाम निकालना बहुत सिंपल है, आप कॉम्प्लेक्स चीज़ों के पीछे मत भागिए, ये मैं आपको अभी बता रहा हूँ। जस्ट गियर अप कि आपके बेसिक्स अच्छे हों, आप, आप practice के लिए मॉक्स का इस्तेमाल करिए, मॉक्स से अपने आप को अपडेट करिए। और रही बात, मैंने बोला है कि मैं जून तक आपके साथ रहूँगा, ठीक है। मैं कोशिश करूँगा कि मैं जितने टॉपिक आपको पढ़ा सकता हूँ मैं आपको पढ़ाऊँ, और वो भी अच्छे से पढ़ाऊँ, ठीक है। क्लियर और नॉट? <clears throat> सो आप इसके लिए एश्योर्ड रहो कि मैं जो कोशिश कर सकता हूँ वो मैं करूँगा, बट आप अपना पार्ट प्ले करते रहिए, ठीक है। कंफ्यूज मत रहिए, अपनी प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी में कंफ्यूज होने की ज़रूरत आपको नहीं है। It's very simple. मैं, मैं बार बार यही बोल रहा हूँ कि जब मैं टॉपर से मिलता हूँ, उनसे बात करता हूँ, ऐसा नहीं कि वो बहुत कुछ खतरनाक चीज़ें, मैं उनसे पूछता हूँ ये चीज़ कि आपने कितनी थियरम पढ़ी थी, तो बोलते हैं सर बेसिक थियरम, जो बेसिक बेसिक चीज़ें होती हैं एसएससी की तैयारी में लोग पढ़ते हैं, हमने वही पढ़ा था, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं कि वो कोई कॉम्प्लेक्स थियरम पढ़ के गए, लेकिन लास्ट ईयर आप लोगों को बड़ी कॉम्प्लेक्स थियरम पढ़ाई गई, सबने पढ़ाई, उसकी ज़रूरत नहीं है, वो एक मार्केट की नीड हो जाती है, ठीक है, कि ऐसा करेंगे तो ऐसा होगा। Please don't do it. अगर आप फोकस से स्टडी करते हो, मैं आपको बता रहा हूँ किसी भी तरह का पेपर आएगा आप टैकल कर लोगे, अगर आप अपने छोटे-छोटे रिएक्शंस बेहतर कर लेते हो, ठीक है, कि आपको percentage चेंज जल्दी से निकालना आता है, योर आपकी स्पीड है उसमें, आपको बेसिक जो स्ट्रक्चर है या एग्जाम में जो पहले सवाल आए हुए हैं, लेट्स से सी डी एस के क्वेश्चन हैं, एसएससी के क्वेश्चन है, कुछ थोड़े बहुत CAT के क्वेश्चन रेलेवेंट हैं, तो उन क्वेश्चंस को यूज़ करके जो नोन सिचुएशंस हैं उसमें अपने रिएक्शंस को बेहतर करना। कुछ अननोन सिचुएशंस एग्जाम में होंगी, you will manage, I tell you, you will manage. So just, just be confined in your preparation. आज की डेट में कंटेंट बहुत है यूट्यूब पर, बहुत है, और रोज बहुत आ रहा है, हर कोई यूट्यूब पर पढ़ा रहा है। ये अच्छी बात है कि आपको इतने पर्सपेक्टिव मिलते हैं, बट अगर आप अपने आप को ना कंटेन नहीं करोगे ना, तो आप इंफॉर्मेशन बहुत सारी ले लोगे बट उनको प्रोसेस नहीं कर पाओगे। Clear? You won't be able to process it. So जितना ज़्यादा आप सीख रहे हो, जैसे आपने मेरी क्लास करी, आपने कुछ सीखा, आपको ये चीज़ें इंप्लीमेंट करने के लिए practice की नीड है। Clear? So you just do practice, more and more practice is needed for you to कि ये चीज़ें आपकी लर्निंग प्रोसेस में इन्वॉल्व हो जाएँ, इंक्लूड हो जाएँ। मेरी कोशिश यही है कि मैं आपके साथ लगातार बना रहूँ और आपको समय समय पे गाइड करता रहूँ, ठीक है। और बाकी जो टॉपिक्स हैं वो प्रॉपरली मैं करता रहूँगा। मेरा ऑब्जेक्टिव यही है कि मैं आपको मेंस लेवल का तैयार करूँ। सो उसके लिए मैं आपको चीज़ें डिटेल में करवा रहा हूँ। I am not going in, uh, ऐसे मैनर कि मैंने दो क्लास में ख़त्म करा दिया, डजेंट मेक सेंस, ठीक है। आप चीज़ों को अच्छे से करते रहो, आप कम टॉपिक भी करोगे प्रीलिम्स के पहले अगर मेरे साथ, तो भी आप एग्जाम में बेहतर करने की पोजीशन में रहोगे, है ना, ठीक है। बाकी मॉक टेस्ट में बता दूंगा कब स्टार्ट करना है, कैसे स्टार्ट करना है, that you will get to know, ठीक है। तो आप सभी को मेरा धन्यवाद, फिर मिलेंगे अगली क्लास में। और percentage के भी बहुत सारे क्वेश्चंस होने हैं, मैंने बोला percentage अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, कुछ कमीशन वाले क्वेश्चंस हैं वो आपको करवाने हैं, तो जो भी वैरायटीज़ बाकी हैं वो भी होंगी, और अभी बहुत सारे सवाल भी करेंगे, क्योंकि percentage जब हम अच्छे से कर लेंगे, मैं आपको बता रहा हूँ, profit loss C I S I will be a cake walk, हम आसानी से निकाल लेंगे उसको, बहुत जल्दी हो जाएगा वो, ठीक है। तो टेंशन मत लीजिए, मस्त रहिए।
और बाकी देखिए अभी इंटरव्यू आएगा आठ बजे, बहुत मेहनत करी है हमने उस इंटरव्यू में, शूटिंग में बड़ा टाइम लगता है इंटरव्यू में, right. It's not easy to shoot in front of camera, live आके बोलना बड़ा आसान है, बट इंटरव्यू शूट बड़ा मुश्किल होता है। सो, बहुत मेहनत करी हमने उस इंटरव्यू शूट के लिए। आप प्लीज़ इंटरव्यू ज़रूर देखिएगा और ज़्यादा लोगों को शेयर करके बताइए, ठीक है। So thank you, have a great time, thank you so much.